भाईयो बहनो नमस्कार आल इंडिया आंगनबाडी न्यूस चैनल में आपका स्वागत है चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे है रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बिल यानि घंटी बनके आएगी उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी जिन में सबसे उपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है भाईयो बहनो आप सबका स्वागत है आल इंडिया आंगनबाडी न्यूस चैनल की आज दोपहर की सच्ची खबरों में तो यह 15 फरवरी से लेकर के 28 फरवरी के बीच में मुख्यमंत्री बाल आरोगे समवर्धन कारक्रम किया जाएगा सगन पोशर्ट पकवाड़े के आयोजन के संबंद में किलिटर जारी है तो आएए इसके बारे में विस्तर जानकारी हम लोग हासिल करते हैं लिखा गया है कि 15 परिवार एवं समुदाय को जागरू करना है और स्वास्त रहने के लिए परिवार एवं बच्चों में इस परधा की भावना को बढ़ावा देना है तता वर्दमान में पोशर्ट पकवाड़े के सफल आयोजन के लिए परियोजना और स्टर एवं ग्राम सहरी वाड़ पर हितगराहियों के अधिक्तम पंजियन के लिए सुचम कार्योजना भी तयार की जानी है तो आंगनबारी बहनों आप सब ध्यान देना लिखा है नीचे कि 15 फरवरी से 28 फरवरी तक आंगनबारी केंद्रों एवं यहाँ पर आनकवर्ड वगरा छेतर में 0-5 वर्स तक के जो स सक उपकरण जैसे इंफेंटो मीटर इस्टेडियो मीटर और यहाँ पर सॉल्टर स्केल आधी का केंद्रवार आकलन किया जाए तथा अनुपलब्धता यानि अगर नहीं है तो उसमें जो है उपकरण साजा किये जाने की विवस्था की जाए समय निधारण किया जाना सुन अन्य सामुदायक स्तरी समिती इनके सदस्यों को वजन अभियान में सहयोग देने के लिए प्रिरित करना है यह सूपरवाईजरों को बोला गया है साथी दिया गया यह कि परिवार को आंगनबाडी केंद्र की सूच्म कारियोजना के अनुसार बच्चों के सारेरिक माप के लिए निर्धारित दिवस और समय तथा इस्थान के आयोजन के पूर्व आपको आवा मत वगरा कराएं यह सब बताया जा रहा है बाकी लिखा गया है अंगनबाडी के अंतरगत जो पंजीकत जो सयोगी है उनका सगन पोशर पकवाड़ा अंतरगत सयोग भी लिया जाएग बाकी लिखा है सगन पोशर पकवाड़ा का प्रारंब 15 फरवरी से होगा और समारो पूर्वक जो है यहाँ पर किया जाएगा और बताया जारा कि प्रथम सब्ता जो 15 से 22 फरवरी चलेगा उसमें 9 बजे से साम 5 बजे के मध्धे आंगनबाडी केंद्रों के जो बच्चे है उनका सारीरिक माप किया जाएगा और उसे इस दिवसों में एक बजे से बाद जो है वो टोले मजरे जो है अनकवर्ड जो छेतर हैं उनके छूटे हुए जो बच्चे हैं उनके सारीरिक माप के लिए हितगराहियों के घर जा करके आंगनबाडी कारकरती का सयोग संस्थाओ द्वारा पोशर दस्तक वगरा दी जाएगी बाकी छटा है कि इस अभियान के दौरान समस्त कार करती हो एवं दलों को कोविड-19 के बचाओ के प्रोटोकाल का अनिवारत अपालन भी करना पड़ेगा तो ये चीजे दी गई है तो अब आंगनबाडी केंद्रों का जारी हुआ है और हमारे पास भेजा था इस लेटर को रेनू बहन जो मुरेना से आती है बहन को धन्यवाद अब चलते हैं अगली खबर पर आपको बताना चाहेंगे कि ये भी जानकारी निकल के आ रही है और इसमें यहाँ पर बताया जा रहा है कि जिन स्कूलों की परिद आपना वे समगर सिच्छा के बजट में इसको सामिल कर दिया जाएगा बिहार की देखो यहाँ पर गाओं में पंचायतो प्रखंडों में स्थर जो है सभी स्थर के सरकारी विद्याले से आंगनबारी केंद्रों की जो टैगिंग है वो इसी महीने पूर्ण कर ली जाएगी तो जो भी आंगनबारी केंद्र है वो निकट्तम जो प्राथियों की विद्याले होंगे उनसे टैग किये जा रहे हैं वो इसलिए क्योंकि प्री प्राइमरी का संचालन होना है और इसमें निखा किया है कि यहाँ पर इस सिच्छा विभाग के आपर मोकी सच्यू के ने जो आगनबारी केंद्रों के बच्चों को पठन पाठन में भी सपोर्ट दिया जाएगा राज के जिन सरकारी स्कूलों में परिधी में जो एक किलोमेटर में अगर आती है तो वहाँ पर जो है केंद्र नहीं होंगे तो वहाँ बालवाटिका की स्थापना कर दी जाएगी तो बालवाटिका की स्थापना की जरूरत के लिए कितनी जगे और उस पर कितने का खर्च आएगा वसंचारन वे की समय जो है आपर समगर जानकारी भी प्रस्ताव की बाध्यम से मांगी है दोजार बाइस ते इसके समगर सिच्छा के वार्सिक बजट में इसको सामिल करने का नर्देश भी दिया गया है तो इसके बारे में अधिकारी जल से जल जो कारवाई अपनी पूरी कर लें तो ये बिहार से मैटर आया था और इस मैटर को हमारे पास भेजा था हमारे पास रिक्की कुमार भाई जो माधेपुरा से आती है और उनके अलावा एक ये बहन आती ह है सांती देवी जो टीकमगर से आती है और इनके अलावा एक बहन आती है मंजु देवी जो भधोई से आती है भायो बहनों अब बात कर लेते हैं मदाता नर्देशिका के बारे में तो यहां पर मुक्ष निर्वाचन जो अधिकारी उत्तरपदेश के हैं उनके द्वारा य जो है जारी की गई है और जैसा कि आपको बता दें कि मुक्ष निर्वाचन अधिकारी ने कहा कि पोश्टल बैलेट के बारे में क्या जानकारी साजा की है तो यहां पर निमलिखी जो व्यक्ति हैं वो बारा डी वाला फॉरम भरकर के पोश्टल बैलेट सुविधा का लाब है तो इनके लिए यह सुविधा है बाकी देखिएगा अपने वियलो को जो है जानने के लिए आपको क्या करना होता है कि यहां पर आपका ECI और कॉंटेक्ट फिर लिखो यह लिखो ECI कॉंटेक्ट फिर इस पेस दो फिर उसके बाद में एपिक नंबर अपना डाल दो और कितने पर 1950 पर बाकी देखेगा इस तरह से यहां पर चीजे लिखी है अपने प्रत्यासी को भी जानने के लिए आप यहां पर इन चीजों का प्रयोग कर सकते हैं और उसके लिए आपको fudev.eci.gov.in इस पर आप जाकर के कर सकते हो या फिर आपका eco.deo इसकी website पर जाकर के आप जान सकते हो कि अपने प्रत्यासी को कि वो कौन है और उनकी योगिता क्या है उनकी उनका अनुभाव क्या है उनकी संपत्ति कैसी है और यह सारे और उनके पोर्वज जो है मामले जो भी अगर अपरादिक हैं तो वो सब आपको जानकारी मिलेगी. बाकी बात करते हैं म यहाँ पर पोलिंग बूतों पर कोई भी आप जो है अपनी पहचान सम्मंदी दस्तावेज ले जा सकते हैं मदाता परची वगरा भी आप पवस्य ले जाएंगे और बाकी अपना जैसे आधार कार्ड है कोई ना कोई एक दस्तावेज भी ले जाएंगे जिससे आपका वहाँ बाकी आप देखेगा पहचान के लिए क्या-क्या दस्तावेज हैं जो जरूरी है जिनमें से आप कुछ भी ले जा सकते हो जिसमें है वोटर आईडी कार्ड लेखा हुआ है आधार कार्ड है मनरेगा का जॉप कार्ड है पैन कार्ड है पास्बुक है स्वास्त विमा स्मार् है पेंशन डाक्यूमेंट है और आधिकारिक पहचान पत्र वगरा के रूप में अगर आप जो किसी सांसद विधाया किया राजे विधानसवा परिसत के किसी भी जो है सदस से द्वारा जारी कोई भी जो है अपनी परची टाइप का कुछ भी ले जा सकते हैं उनके उनमती जो अधिकारी होते हैं वो आपका नाम और पहचान संबनी दस्तावेजों की जाच करते हैं जैसे कि यह यहाँ पर बैठी हैं प्रिथम अधिकारी इस तरह के और वो आपका दस्तावेजों की जाच करेंगे बाकी देखेगा दोती जो मद्दान अधिकारी होते वो आपकी जो है उंगलियों पर निसान लगाते हैं और आपको एक परची जो है देते हैं वो परची आप जो है अपने अगले जो तीसरे आपके जो है मदाता अधिकारी या सुरी मदान अधिकारी उनको आप देते हैं और फिर क्या करते हैं उसमें नामवाम ढूंते हैं और आपको जो जो लगा है जो पिछले अधिकारी ने लगाया था उसकी जाच करते हैं उसके बाद में आप फिर अपना जो है जाते हो यहाँ पर वो डानले के लिए साइड में बकसा बकसा सब जो है मसीन रखी होती है वियों वाली और उसमें आपको जो है अपनी जो भी प्रत्यासी उनके के उपर बटन दबानी होती है बाकि आपको बताना चाहेंगे और कैसे पता करें कि यह जो है चीजे जो है आपकी हो गई है कि नहीं हुई है तो उसके लिए देखो अपना मदान वगरा डालने को लेकर के यहाँ पर जानकारी है कि सबसे पहले तो आपको जो है एक लाल कलर की जो है वहाँ पर बत्ती वगरा जलेगी इस तरह से जो है बत्ती को जलते हुए आप जो है आप लाल लाल देख सकते हो अपने प्रत्यासी के सामने बाकि आपको बताना चाहेंगे और कुछ और भी चीजी है जैसे अपने मत को सत्यापित अगर आपको करना है तो यहाँ पर क्या है वीवी पैट वगरा चुने हुए प्रत्यासी का क्रमांक नाम और चुनाओ चिन वो सब धारे जो है बैलेट सिलिप को प्रिंट और वगरा यहाँ पर पदसित करेगा तो यह भी चीज़े आप वहाँ पर देख सकते हो बागी बात करते हैं देखिएगा यहाँ पर और वरिष्ट नागरिकोव और दिव्यांग जनों को सुगम प्राथ्मिक्ता मिले उसके लिए चीज़े है और अधिक जानकारी आप अपने वोटर हेल्पलाइन नंबर पर भी प्राप्त कर सकते हो उननीस पचास तो उननीस पचास आप डायल करेंगी बहुत सी जानकारी आपको मिल जाएंगी तो यहां पर यह कुछ चीज़े थी जो है निर्वाचन से जुड़ी हुई है मैंने सुचा आपको इस वीडियो में बता